नमस्कार, मैं Rajni Yadav, प्रवक्ता D.El.Ed Tecnia institute of teacher education की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिवादन करती हूँ और आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा स्वास्थ्य की अवधारणा। सबसे पहले आता है स्वास्थ्य का अर्थ। स्वास्थ्य वह अवस्था है जो कि मनुष्य को अपना जीवन हर प्रकार से भरपूर तरीके से जीने के योग्य बनाती है। स्वास्थ्य वह शारीरिक और मानसिक योग्यता है जो हमारे शरीर को लगातार बदलते हालातों के अनुसार ढालने के योग्य बनाती है और जिसका उपयोग शरीर को और अधिक सुदृढ़ बनाने, थकावट का मुकाबला करने की क्षमता विकसित करने के लिए किया जाता है। स्वास्थ्य वह स्थिति है मन, शरीर व मन का सही अवस्था में रहना तथा क्रियाशील रहना, व्यक्ति और अपने चारों ओर के वातावरण में सामंजस्य बनाए रखना। अब आती हैं स्वास्थ्य की परिभाषाएं। सबसे पहली परिभाषा है विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार स्वास्थ्य रोग केवल रोग अथवा असमर्थता या अपंगता की अनुपस्थिति ही नहीं, बल्कि संपूर्ण शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक संपन्नता की स्थिति है। दूसरी परिभाषा है डॉक्टर थॉमस वुड का कहना है स्वास्थ्य उन सभी अनुभवों का योग है जो हमारे जीवन के सभी पक्षों को प्रभावित करते हैं। अतः परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि स्वास्थ्य वह योग्यता है जिसमें व्यक्ति शरीर को क्रियाशील व मन को संतुलित रखने, वातावरण के निरंतर बदलते आयामों में समायोजित करने, परिवर्तन करने तथा उनका सामना करने के गुणों का विकास और व्यक्ति को खुशहाल बनाती है। खुशहाली या कुशल क्षेम की संकल्पना। खुशहाली जीवन की वह अवस्था है जिसमें बालक मानसिक तौर पर स्वस्थ, आनंदित तथा समन्वित महसूस करता है। खुशहाली से तात्पर्य बालक का स्वयं के व्यवहार, संवेगों तथा जीवन की विभिन्न गतिविधियों में संतुलन बनाकर उसके प्रति सहमत प्रकट करना है। स्वास्थ्य को अच्छे से अच्छी दशा को कुशल क्षेम या खुशहाली कहा जाता है। कुशल क्षेम में मस्तिष्क, शरीर व आत्मा के बीच अच्छा तालमेल तथा संतुलन होता है, जिससे व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ महसूस करता है। स्वास्थ्य के पक्ष। स्वास्थ्य के विभिन्न पक्ष हैं, जैसे शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, सामाजिक स्वास्थ्य, भावनात्मक स्वास्थ्य तथा आध्यात्मिक स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के सभी पक्ष एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। स्वास्थ्य के विभिन्न पक्षों को संक्षिप्त विवरण निम्न है। नंबर एक, आता है शारीरिक पक्ष। शारीरिक पक्ष का संबंध शरीर की बाहरी व आंतरिक तौर पर संपूर्णता के साथ काम करने से है। शारीरिक पक्ष से तात्पर्य शारीरिक प्रणालियों व अंगों का ठीक एवं सुचारू ढंग से कार्य करना तथा व्यक्ति का निरोग तथा हष्ट-पुष्ट होना है। इसके अलावा दैनिक जीवन के कार्यों में सुचारू रूप से कार्य करने के लिए शारीरिक योग्यता का होना भी बहुत ज़रूरी है। दूसरा है मानसिक पक्ष। मानसिक स्वास्थ्य किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व व भावनात्मक दृष्टिकोण का संतुलित विकास है, जो उसे अपने अभ्यास के लोगों के साथ सौहार्दपूर्ण ढंग से रहना सिखाता है। अच्छा स्वास्थ्य शरीर और मानसिक स्थिति पर निर्भर करता है। कोई भी व्यक्ति शारीरिक रूप से कितना भी स्वस्थ क्यों ना हो, परंतु यदि वह मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है तो उसे स्वस्थ नहीं माना जाएगा। थॉर्नडाइक के अनुसार संतोष सीखने में वृद्धि करता है। उनके अनुसार जब बच्चा शारीरिक व मानसिक गतिविधियों में भाग लेता है तो उसमें सजग मस्तिष्क का निर्माण होता है और सजगता के कारण उसकी सीखने की गति तीव्र होती है। स्वास्थ्य व खुशहाल बच्चे के मन में यह विश्वास होता है कि वह शक्ति, साहस, क्षमता का बेहतर प्रदर्शन कर पाता है। फिर आता है सामाजिक पक्ष। मनुष्यों को अपने परिवार, समुदाय और समाज के लिए सकारात्मक योगदान देना पड़ता है। किसी भी मनुष्य के सामाजिक स्वास्थ्य के स्तर का मापन उसकी व्यक्तिगत भावनाओं के आधार पर नहीं होता, अपितु दूसरों की खुशहाली या संपन्नता पर पड़े प्रभावों के मानदंड से मूल्यांकन किया जाता है। हर व्यक्ति की कुछ बुनियादी ज़रूरतें होती हैं, उनमें अपने से दूसरों के साथ लगाव, मान्यता, स्वाभिमान व स्नेह आदि तत्व शामिल हैं। इन आवश्यकताओं की पूर्ति सामाजिक स्वास्थ्य को प्रोत्साहित करती है। सामाजिक तौर पर स्वस्थ व्यक्ति के अंदर नेक नियति, ईमानदारी, स्वार्थहीनता, सहयोग, न्याय भावना जैसे गुण आवश्यक समझे जाते हैं। चौथा पॉइंट आता है भावनात्मक पक्ष। अपने व्यवहार या दृष्टिकोण के द्वारा जो हम वातावरण बनाते हैं वह भावनात्मक वातावरण है। भावनाएँ हमारे मनोभावों से उन उन्नत उत्पन्न होती हैं, अर्थात हमें अपने मनोभावों पर नियंत्रण के साथ-साथ उन्हें सकारात्मक बनाना चाहिए। हमें अपने संवेगों पर नकारात्मकता को हावी नहीं होने देना चाहिए और दृढ़ निश्चय द्वारा सकारात्मकता में से परिवर्तन पर सकारात्मक वातावरण की रचना करनी चाहिए, तभी हमें भावनात्मक रूप से स्वस्थ रह सकते हैं। पांचवा आता है आध्यात्मिक आयाम। आध्यात्मिक स्वास्थ्य व्यक्ति के व्यवहार का वह पक्ष है जिसके आधार पर हम अपने जीवन जीने का लक्ष्य निर्धारित कर अपने जीवन पर आगे बढ़ते हुए जीवन के यथार्थ को जानने का प्रयास करते हैं। शरीर, मन, आत्मा, व्यवहार से ये सभी उसके व्यक्तित्व के पहलू हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हमारी संस्कृति में आध्यात्मिक भावनाओं का व्यापक प्रभाव है। स्वास्थ्य के निर्धारक तत्व। स्वास्थ्य के निर्धारक तत्वों से अभिप्राय उन तत्वों से है जो हमारे स्वास्थ्य का निर्धारण करते हैं। ये तत्व प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से हमारे स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं, जैसे आय, सामाजिक स्तर, शिक्षा, लैंगिक संवेदना, स्वास्थ्य सेवाएं, रोजगार, वातावरण, स्वच्छता एवं भोजन आदि लोगों के स्वास्थ्य के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। स्वास्थ्य के निर्धारक तत्व निम्न हैं। सबसे पहला है भोजन। भोजन का हमारे शरीर तथा स्वास्थ्य पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। बालक की वृद्धि और विकास उसके भोजन पर निर्भर करता है। बालक जितना व्यायाम करता है उसी के अनुरूप अनुरूप उसे उचित मात्रा में भोजन मिलना चाहिए। यदि उसे संतुलित आहार की प्राप्ति नहीं होती है तो उसकी वृद्धि एवं विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। बिना संतुलित आहार के उसे अनेक प्रकार के रोगों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकोर, कैल्शियम की कमी से सूखा रोग और रक्त की कमी हो जाती है। दूसरा है स्थान। व्यक्ति जिस स्थान पर रहता है उस स्थान का उसके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। शहरीकरण के कारण अनेक व्यक्ति व्यक्तिगत समस्याएं उत्पन्न हुई हैं। विशेष तौर पर निम्न वर्गीय लोगों में ज़्यादा देखने को मिलती हैं। जनसंख्या वृद्धि बढ़ने से लोगों को स्वच्छ पीने का पानी, वायु, साफ सफाई, उपयुक्त प्रकाश, खाने पीने की वस्तुओं की शुद्धता, अच्छे कपड़े, रहने के लिए उपयुक्त जगह आदि मूलभूत सुविधाएं सभी लोगों को नहीं मिल पाती हैं, जिसके कारण अनेक संक्रामक रोगों के फैलने का आशंका हमेशा बनी रहती है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्यक्ति को रहने का निवास व उसके आसपास का पर्यावरण शुद्ध व सुविधायुक्त होना आवश्यक है। तीसरा है स्वास्थ्य सेवाएं। स्वास्थ्य सेवाएं स्वास्थ्य कार्यक्रम का बहुत महत्वपूर्ण अंग है, जिसका कार्य स्वास्थ्य का मूल्यांकन करना तथा उनका मार्गदर्शन करना है और रोगों की जांच करना, प्राथमिक चिकित्सा और आपातकालीन सेवाएं, मिड डे मील, टीकाकरण तथा उपचारात्मक उपाय करना है। पांचवा है वातावरण। वातावरण से अभिप्राय हमारे निवास या कार्यस्थल या विद्यालय के आसपास रहने वाले लोगों के आपसी संबंध, उनका सामाजिक स्तर, आर्थिक स्तर तथा मानवीय दृष्टिकोण स्वास्थ्य पर प्रत्यक्ष प्रभाव डालता है। अतः स्वास्थ्य के स्वास्थ्यपरक वातावरण का होना अति आवश्यक है।
छठा है स्वच्छता। व्यक्तिगत स्वच्छता जहां हमारे स्वास्थ्य को बनाए रखती है, वहीं अनेक रोगों से बचाती है। आसपास की स्वच्छता हमें संक्रामक रोगों से बचाती है। संक्रामक रोग हमारे शरीर को कमज़ोर बना देते हैं तथा स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव डालते हैं। सातवां है सामाजिक सांस्कृतिक घटक। हमारे स्वास्थ्य के निर्धारण में हमारे समाज की रीति रिवाज व परंपराओं का विशेष प्रभाव पड़ता है। स्वास्थ्य परंपराएं हमारे स्वास्थ्य को उत्तम बनाने में सहायक होती हैं, वहीं अस्वस्थ रीति रिवाज हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक सिद्ध होते हैं। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। फिर हम नए विषय के साथ प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद, नमस्कार।